नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? कमेंट्स में जय माता दी जरूर लिखिए। आप लोगों की पोटलियों की पूजा लगातार चल रही है। अगर अभी तक आपने पोटली का ऑर्डर नहीं किया है, दीपावली सर पर है, तो पोटली का ऑर्डर कीजिए। लिमिटेड पोटलियां हैं जो हमें आपके घर पहुंचानी है ताकि आपका भाग्योदय ज़रूर हो। और पोटली के लिए आपको हमें अपना नाम, गोत्र और घर का जो सबसे बड़ा मुखिया है ना, केवल उसी का नाम दीजिएगा, उसके नाम से पूजा होगी। और ये पूजा नौ दिन नवरात्रों में आपके नाम से होगी, लेकिन जो पूजा का सामान है वो अभिमंत्रित उस लक्ष्मी पूजा से ही हो रहा है जिसके दर्शन मैंने आपको करवाए थे। उसके बाद रामायण, उसके बाद सत्यनारायण भगवान की कथा। तो नियमित रूप से आपकी पूजा का जो सामान है वो लक्ष्मी के मंत्रों से अभिमंत्रित हो रहा है। ये पोटली बनाकर आपको दशहरे वाले दिन, दसवीं वाले दिन डिस्पैच की जाएगी, यानी कि कोरियर की जाएगी। आप चाहें तो बाय हैंड आकर भी अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो ये पोटली ले सकते हैं। पिछली बार की पोटली को आप निकाल कर अपने ही कबर्ड के, मतलब अपने ही घर की दूसरी अलमारी में रखिएगा, लेकिन इस पोटली को वहां रखिएगा जहां पर आप अपना धन, कैश और सोना रखते हैं। चाहें तो आप इस पोटली को घर के मंदिर में भी रख सकते हैं, लेकिन पोटली का ऑर्डर ज़रूर करें आप, क्योंकि ये पोटली धन बरसाएगी। हमने गणपति महाराज को बहुत अच्छे से मनाना है, क्योंकि इस बार गणेश जी आपके घर लक्ष्मी को लेकर ज़रूर आएंगे। इन दस दिन में जब हम गणेश जी धरती पर हैं, उनकी पूजा कर रहे हैं, तो पोटलियों का सभी सामान पूजित किया जा रहा है, अभिमंत्रित किया जा रहा है। तो पोटली के लिए जल्दी ऑर्डर कीजिए इन तीनों नंबरों पर जो ऊपर बैनर में है। लेकिन जब भी आप पोटली का ऑर्डर करें, वीडियो कॉल कर कर मुझे देखें या ना देखें, लेकिन इस ऑफिस को ज़रूर देखें आप, ताकि किसी गलत राखी के हाथ में ना फंसे आप। जय माता दी। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं आपके और अपने खुद के चैनल पर। कैसे हैं आप लोग? आपके घर में सब कैसे हैं? जल्दी से कमेंट्स में जय माता दी लिखिए। माँ की जय करेंगे तो जयकारा ही हो जाएगा। और इस चैनल को LIKE कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अगर आपको मेरी बातें समझ में आती हैं, क्योंकि बिलीव इन कर्मा। हाँ जी, आज मैं आपको ऐसे दो खतरनाक दोषों के बारे में बताऊंगी जो अभी अभी पैदा हुए हैं। पहले ये दोष हमारे परिवारों में नहीं हुआ करते थे, इक्का दुक्का किसी घर में हुआ करते थे, लेकिन नहीं होते थे। लेकिन इन दो दोषों ने जो हर दूसरे व्यक्ति की कुंडली में है, जो हर दूसरे व्यक्ति के घर में है, जिसने जिंदगी को खत्म कर दिया है, जहां लोग डरे डरे और अलग-अलग पंडितों के पास भागते और अलग-अलग बीसियों उपाय कर चुके हैं, पर ये दोष खत्म नहीं हो रहे। आज यूं चुटकी बजाकर ये दोष खत्म करने का बिना पैसे का उपाय मैं आपको बताऊंगी। आप कहेंगे हाँ राखी जी, बिल्कुल सही कहा आपने, ऐसा ही करती थी मेरी मम्मी, आप कमेंट में लिखेंगे ऐसा ही करती है मेरी मम्मी, अभी भी ऐसा ही करती है मेरी भाभी, अभी भी। जिनके घर में आज जो मैं उपाय बताने जा रही हूं वो होता है, तो ये दो दोष वहां पर नहीं है। चाहे कोई पंडित, चाहे डॉक्टर वाई राखी भी क्यों ना कह रही हो आपको, तो ये दोष आपके घर में नहीं है। क्या है वो महा दो पापी दोष? पहला है पितृदोष और दूसरा है वास्तु दोष। ये दो दोष ऐसे हैं कुंडली खुलते ही सामने दिखाई देते हैं, लेकिन ये दो दोष मुझे हैं, आपको हैं, संसार में सबको हैं, लेकिन ये हमारे बुजुर्गों में क्यों नहीं थे? क्यों वो लोग खुश थे? क्यों उनके घर में ये दोष नहीं होता था? जानना चाहते हैं आप? चलिए मैं बताती हूँ। पहले जमाने में ये दो दोष बिल्कुल भी नहीं थे, क्योंकि ना वो लोग पूछ पूछ कर मकान बनाते थे, ना पूछ पूछ कर आर्किटेक्ट को बुलाते थे, ना वास्तुशास्त्री को बुलाते थे, ना दुनिया भर की साजो सज्जा के लिए दुनिया भर के लोगों को बुलाकर अपने मकान के बारे में पूछते थे। जहां प्लॉट देखा, जिधर देखा, खरीदा, चार दीवारें खरी खड़ी करी और अपने घर के पंद्रह लोगों के साथ दो कमरों में रहना शुरू कर दिया। लेकिन वास्तु दोष नहीं था। और दो कमरों के अंदर पंद्रह घर के लोग बेहद खुश, बेहद खुश। क्यों भाई? अब क्यों है ये? क्योंकि वो लोग जो भी कार्य करते थे वो लोग मन से करते थे, दिल से करते थे, डर कर और भय से नहीं करते थे। वो ज्ञानी थे, वो भारतीय सभ्यता संस्कृति को फॉलो करते थे, उनका आपस में एक दूसरे के प्रति मान सम्मान और प्यार था, उनकी रिश्तों में इज्जत थी। वो घर के अंदर बुजुर्गों के आते ही घूंघट किया करते थे। तो क्या घूंघट करने से वास्तु दोष खत्म हो जाता है? राखी जी कैसी बातें कर रही हैं आप? आप चाहती हैं औरत हमेशा घूंघट करके रहे, यही कहना चाहते हैं ना? <laughs> मैं कतई नहीं कह रही आप घूंघट करें, क्योंकि मैं भी घूंघट नहीं करूंगी। घूंघट क्या होता है तो छोड़िए, मेरी जब शादी हुई, मैं ससुराल पहुंची, मेरे फादर इन लॉ बहुत अच्छे इंसान थे, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, और सीबीआई ऑफिसर थे वो, और बहुत अच्छा उन्होंने काम किया सीबीआई के लिए। लेकिन आपको पता है एक बात, मैं पहली बार सत्यनारायण भगवान की पूजा हो रही थी शादी के बाद बैठी, तो आ, मैंने कुछ इस तरह से अपने सर पर पल्लू कर लिया। मैं ऐसे बैठी और पापा को देखकर मैंने और उसको ऊपर कर लिया, क्योंकि हम पंजाबी हैं और वो साउथ इंडियन है, मैं ऐसे बैठ गई। तो धीरे से मेरे पास मेरे पापा आए और उन्होंने मुझे कान में कहा, बेटा तुमने कोई पाप किया है? मैंने कहा नहीं पापा। तुमसे कुछ गलती हुई है? मैंने कहा नहीं पापा। तो तुम मुंह क्यों छुपा रही हो? यहाँ सब लोग बैठे हैं, किसी भी महिला के सर पर पल्लू नहीं है, ये पंजाब नहीं है। मैंने कहा पापा तो क्या पंजाब में सबने पाप किया है, गलती की है? नई नई शादी तो हुई थी, बट मुझे जिज्ञासा बहुत रहती थी। तो मैंने कहा भगवान के मंदिर में कभी खाली सर नहीं जाते, हमने बचपन से सीखा है। कह रहे जब तुम पैदा हुई थी तो तुम्हारे सर पे घूंघट था? मैंने कहा नहीं पापा। तो कह रहे इस भ्रम से बाहर निकलो और मेरे सामने आज के बाद घूंघट कर कर मत आना, क्योंकि तुम मेरी बहू नहीं बेटी हो।
जैसे तुम इस संसार में आई थी वैसे भगवान के दर्शनों को जाने में क्या बुराई है। अब ये गुरुद्वारे में तो बात एप्लीकेबल नहीं होती, मंदिर में भी नहीं होती, लेकिन मुझे किसी का नहीं पता। पापा की वो बात आज भी मेरे कानों में गूंजती है। मैं कभी सर पर पल्लू नहीं करती। मैंने याद है पिछले नवरात्रों में जब वीडियो बनाई थी तो मंदिर गई थी, तो एक महिला ने कमेंट भी किया था, मैम हम तो सब आपको देखकर सीखते हैं और आपने सर पर पल्लू नहीं कर रखा। तो भाई मैं नहीं करती, मेरे बुजुर्गों ने मुझसे कहा नहीं करना, साउथ का ये कल्चर है, सर पर कोई पल्लू नहीं करता, तो मैं भी नहीं करती। मुझे पापा की ये बात दिल पर भी लग गई कि सही बात है, मैंने कोई पाप थोड़ी किया, गुनाह थोड़ी किया है। जैसे मर्द रह सकता है बिना सर को ढके, वैसे औरत क्यों नहीं रह सकती। क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं? मुझे इज्जत देनी है तो मैं पापा को मन से दूंगी, दिल से दूंगी, और पापा की हर उस बात को मानूंगी जो ज़रूरी है। लेकिन मैं ऐसी बातें क्यों मानूं जो एक्चुअली नहीं है। लेकिन मैं जब गुरुद्वारे जाती हूँ तो मैं सर पर पल्लू करती हूँ क्योंकि वो उनका कल्चर है। अगर मैं दरगाह में जाती हूँ तो मैं सर को ढकती हूँ क्योंकि वो उनका कल्चर है। मैं किसी को भी आघात नहीं पहुँचाना चाहती। लेकिन मैं जब माता रानी के पास जाती हूँ तो मैं अपनी मांग में सिंदूर भरकर, मांग अच्छे से सजाकर, पैरों में बिछुआ पायल इस वक्त भी है मेरे, मैं जो कल्चर है उसे पूरा फॉलो करती हूँ। मैं अंगूठियाँ पहनती हूँ, मैं मंगलसूत्र भी पहनती हूँ। मेरा हमारा जो है साउथ इंडियन सोने की चेन वाला मंगलसूत्र होता है। अपने घर की हर बड़ी पूजा में मैं उस मंगलसूत्र को ज़रूर पहनती हूँ। देखिए रोज़ पहनना संभव नहीं है क्योंकि सोने की मोटी चेन है और दिल्ली में चेनें हमारी सोसाइटी के बाहर से ही बहुत लोग खींच के ले गए हैं, तो अपनी सेफ्टी के लिए घर वाले मना करते हैं कि मत पहनकर बाहर जाओ। तो वो जो मैं फॉलो कर सकती हूँ वो मैं फॉलो ज़रूर करती हूँ, बट मेरी कोशिश रहती है कि मेरा गला खाली ना रहे, कुछ ना कुछ हो, चाहे आर्टिफिशियल हो, चाहे सोने का हो, चाहे चांदी का हो, पर ज़रूर हो। तो मैं अपने उस कल्चर को हमेशा से इन चीज़ों में फॉलो करती आ रही हूँ। तो मैंने फॉलो किया, मैंने कहा पापा सही बात है, आ, ऐसा तो कुछ नहीं किया है कि मैं ढकूँ। तो मैंने जब से घूंघट करना छोड़ दिया। लेकिन अपने घर और अपने बुजुर्गों की बात आप सुनिए, हमारे घर से जितने लोग हुआ करते थे ना पहले ज़माने में, उनके यहाँ वास्तु दोष क्यों नहीं होता था? वो सब उठते थे सुबह, उठने के बाद लोटा लेते थे, नहा धोकर अपना लोटा लिया, अपने घर के मटके से उन्होंने जल लिया और घर के आसपास शिवलिंग पर जाकर उन्होंने जल चढ़ाया। अब मटका क्या है? मिट्टी, ठीक है। मिट्टी क्या हो गई? मटके को पितरों का रूप बोला जाता था, पितृ, क्योंकि हम सब मिट्टी में ही मिल गए ना, हमारे पितृ भी मिट्टी में मिल गए, हम सबको भी मिट्टी में ही मिलना है, ये शरीर मिट्टी का बना हुआ है। तो आपने एक मटका में से पानी लिया या घर के नलके में से पानी लिया, घर के कुएं में से पानी लिया, पानी लिया, आप शिवलिंग पर गए और आपने जाकर वहां जल चढ़ा दिया, तो जितना भी पितृदोष था उस मटके में, उस लोटे में आया और जाकर शिवलिंग पर अर्पण हो गया। तो कैसा पितृदोष और कैसा वास्तु दोष? घर साफ, खुला, हवादार, धूप आ रही है, घर के अंदर छत पे से लेके नीचे तक सूरज की रोशनी आ रही है, दरवाजे खुले हैं, दिन में ट्यूबलाइट जलाने की जरूरत ही नहीं। घर के अंदर बाथरूम, घर के बाहर, घर के अंदर पैर धोए बिना नहीं आना, घर के आंगन में कुआं, नीम का पौधा, तुलसी का पौधा, तमाम तरह की चीजें, तो वास्तुदोष होगा कैसे?
लेकिन अब क्या है, हम मंदिर जाते हैं, मंदिर से ही लोटा लेते हैं, मंदिर का ही जल लेते हैं, मंदिर का ही शिवलिंग होता है और जल चढ़ा देते हैं। भोलेनाथ अंदर से कहते हैं इतना भी कष्ट क्यों किया, तू क्यों आ गई, मैं ही घर आ जाता, इतना भी कष्ट क्यों किया। सच बताइए, हम में से कितने लोग हैं जो अपने घर से लोटा जल भरकर शिवलिंग पर अर्पण करने जाते? कुछ नहीं होता हमारा, लेकिन हम में मैं होती है। मैं गई थी मंदिर, मैंने शिवलिंग पर जल चढ़ाया, मैंने ये किया। अब आप कहेंगे राखी जी क्या करें, लोटे में जल भर के ले जाएं, घर के आसपास मंदिर नहीं है, विविधताएं भी हैं हमारी, मंदिर दूर हैं, गाड़ी में बैठते हैं, लोटा अच्छा लगता है। अरे एक परमानेंट लोटा मंदिर में आप अपने नाम का रख सकते हैं, जिस मंदिर में आप जाते हैं। तो पहली बार तो लोटा आपका हो गया। कहीं से भी एक बिसलरी की बॉटल खरीद लीजिए, घर से बॉटल पानी में लेकर जाइए और आप शिवलिंग पर अर्पण करिए। लेकिन जब आप उसमें समर्पण की भावना रख रहे हैं तो दूध आपने बाजार से ले लिया, लोटा आपने मंदिर का ले लिया, जल आपने मंदिर का ले लिया, शिवलिंग तो पहले ही मंदिर के थे, आपका क्या गया? तो कहाँ से वास्तु दोष या पितृ दोष उस घर का खत्म होगा? कोशिश करें, पहले जमाने की महिलाएं घर का कुछ एरिया कच्चा रखती थी, आंगन कच्चा रखती थी, उसे लेपती थी, काम मिलता था उन्हें। लेकिन अब आपको और मुझे तो क्राइम पेट्रोल देखना होता है, अब आपको और मुझे तो सीरीज देखनी होती है, अब आपको और मुझे तो वीडियोस देखने होते हैं, तो हम कहाँ कच्चा रखेंगे, कहाँ हम गोबर को हाथ लगाएंगे? क्योंकि जिस भी घर में थोड़ा सा भी गाय का गोबर चलकर आ जाए, वहाँ का वास्तु दोष तो अपने आप ही खत्म हो जाता है। अब तो लोगों के घर तुलसी भी पूरी तरह से नहीं पनप पाती। अगर तुलसी नहीं पनप रही है तो ये समझ लीजिए कि इसमें कुछ नेगेटिव नहीं है, आपका कोई कार्य नहीं बन रहा जो कष्ट और तकलीफ तुलसी अपने ऊपर ले रही है। तुलसी तो फिर भी आपका भला ही कर रही है। लगाते जाइए, वो मुरझाती जाएगी, आप लगाते जाइए। लेकिन हम क्या राकेश जी, हम भी कितनी लगाएं, अब तो हमने लगानी ही बंद कर दी, नहीं बंद पनपती, तो बहुत बड़ा काम कर दिया आपने। यकीन मानिए, तीन चीज़ें हमेशा याद रखिए। अच्छा सोचना बहुत ज़रूरी है, अच्छा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी अच्छा होता भी है। अपनी आँखों के ऊपर, अपने कान के ऊपर और अपनी जीवा के ऊपर पूरा कंट्रोल रखिए। ना बुरा देखो, ना बुरा सुनो, ना बुरा बोलो। शायद सही, बिल्कुल सही कहा था किसने, गांधी जी ने। आज 15 अगस्त वाले दिन ये शूटिंग करते हुए मुझे वो याद आ रहा है, क्योंकि जब हम किसी का बुरा बोलते हैं तो अपना बुरा होता है, जब हम किसी का बुरा सुनते हैं तो मन दुखी होता है, जब आंखों से कुछ बुरा देख लेते हैं तो दिल आघात पहुंचता है कि अच्छा ये मेरी बुराई करती हैं। तो कहीं ना कहीं हम अपने अंदर बैठे उस आत्माराम को तकलीफ पहुंचाते हैं। हम अपने अंदर बैठे उस आत्माराम को तकलीफ ही क्यों पहुंचाए? जो जो कह रहा है कहने दो। आपको आपकी फ्रेंड आकर कहती है फलाने ने तेरे लिए ऐसा कहा, अरे तेरे सामने तो नहीं कहा ना, तूने अपने कानों से तो नहीं सुना ना। दुनिया तो सीता जी के लिए भी बोल रही थी, जो राम जी ने वेश बदल कर सुना अपने कानों से, लेकिन जब अपने कानों से सुना सीता का त्याग तभी करा, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं किया। तो कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, थोड़ा सा कंट्रोल करो। एक बात हमेशा याद रखना, गाय, बेटी और धन किसी को भी मत दे देना उठाकर। अगर बेटी आपने किसी को भी दे दी वो दुखी रहेगी, आप दुखी रहेंगे। शराबी है उसको रोज शराब पी के मार रहा है, आप परेशान रहेंगे। गाय आपने किसी भी गरीब ब्राह्मण को दे दी, उसके घर में खुद तो कुछ खाने के लिए नहीं है, वो आपको क्या खिलाएगा, गाय को क्या खिलाएगा, वो गाय को बेचेगा, एक से दूसरे, दूसरे को तीसरे, तीसरे से चौथे, चौथे से पहुंचते पहुंचते वो कसाई खाने पहुंच जाएगी बिकते बिकते। इसलिए गऊ का दान हमेशा वहां करें जहां गऊ पालन करने की हैसियत हो उस इंसान की, हिम्मत हो उस इंसान की। जब गाय कटेगी ना तो कभी भी उस व्यक्ति को बद्दुआ नहीं देगी जिसने उसे बेचा, बद्दुआ उसे देगी जिसने संकल्प लेकर उस ब्राह्मण को गाय दी कि वो मैं तो कट रही हूं पर तेरे वंश में भी कोई ना बचे। बेटी का भी आपको समझ में आ गया, गाय का भी समझ में आ गया। धन, धन के अभी किसी ऐसे इंसान को मत दो जो जुए में, शराब में, मस्ती में, कर्जे में, शौकों में, लड़कियों में और गलत कामों में आपके पैसे को लगा रहा है कि आपको दुख हो। और आप अगर ऐसा करते हैं तो आप लक्ष्मी का अपमान करते हैं। आपने अपने घर में आई हुई लक्ष्मी किसी के झूठे आंसू देखकर उसको दे दी और उसके बाद आपको भी तिल तिल वैसे ही रोना पड़ेगा जैसे कि वो लक्ष्मी का उसने अनादर किया, बर्बादी की और वो रोया। इसीलिए बहुत सोच समझ कर किसी को भी लक्ष्मी देना, हर किसी को उठाकर लक्ष्मी मत देना। हमेशा एक बात याद रखो, जिंदगी ना बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। और जितनी भी महिलाएं हैं, आगे करवा चौथ आएगा, हमारे पितृ मनाएंगे, हम पितरों के ऊपर वीडियो बनाएंगे, हम पितरों को कैसे मनाएं। जितनी भी महिलाएं उनसे मैं एक बात कहूंगी कि आप ना हमेशा अपने आप को धर्म पत्नी कहो, मैं इनकी पत्नी हूँ वो मत कहो। क्यों? सुनो, वेद व्यास जी लिखते हैं कि कंधारी पत्नी थी धृष्टराज की। पत्नी वो होती है जो पतन की तरफ ले जाती है, पत्नी वो जो होती है जो शॉपिंग मॉल ले जाती है, पत्नी वो जो होती है जो आपको आपकी माँ से दूर ले जाती है। मैं मैं इसको पर्सनल मत लेना, मैं हर पत्नी के लिए नहीं बोल रही, मैं भी पत्नी हूँ, पर मैं अपने आप को धर्म पत्नी कहती हूँ। जब भी आप अपने लिए संबोधन करें, धर्म पत्नी करें। वेद व्यास जी लिखते हैं कि कंधारी पत्नी थी, लेकिन वहीं पर एक और महारथी हैं, कौन? तुलसीदास जी। वो लिखते हैं कि मंदोदरी रावण की धर्म पत्नी थी। क्यों? क्योंकि कंधारी ने कभी भी धृष्टराज को और अपने बच्चों को युद्ध करने के लिए नहीं रोका। मंदोदरी हर वक्त कुल के हर बच्चे को, रावण को बार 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 धर्म की विद्या देती रही और बताती रही कि मत लड़ो, मत लड़ो, मत लड़ो, सीता को वापस कर दो, सीता को वापस कर दो। धर्म पत्नी वो होती है जो पति को कथाएं सुनाए, अच्छी वीडियोस दिखाए, कहानियां बताए, गीता के पाठ और उपदेश सुनाए, माँ की सेवा करने के लिए कहे। भले ही पति जबरदस्ती कर रहा हो लेकिन उसे कहे, उसे धर्म का रास्ता दिखाए कि ये काम करो, यहाँ तुम्हारा अपमान हो रहा है, यहाँ मत जाओ, मत करो इस काम को, यहाँ तुम पत्नी की झूठी, पति की झूठी हाँ में हाँ मिलाने वाली धर्म पत्नी नहीं हो सकती। पति आपसे रुष्ट हो जाए तो भी उसको उसकी गलती बताओ।
एक बात हमेशा याद रखना, जिंदगी ना बहुत आसान है। पता है आपको, लोगों का ऐसा कहना है, आ, ऐसा भागवत के अंदर लिखा हुआ है कि सीता जी की जब शादी हुई, सीता जी जब शादी कर कर आई तो बहुत समय तक, मतलब सात दिन तक उन्होंने भोजन नहीं किया, पानी नहीं पिया और बड़ी दुखी और परेशान रही। तो सब घर वालों ने उनसे पूछा, सुमित्रा ने, कौशल्या ने, भाई तुम खा क्यों नहीं रही? उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। केकई आई, बोली तुम क्यों नहीं खा रही? क्यों कह रही क्योंकि मैं इसलिए नहीं खा रही क्योंकि इस घर के अंदर भांजे का हत्यारा रहता है। सब हैरान, भांजे का हत्यारा, भांजे का हत्यारा कौन है, भांजे का हत्यारा। दशरथ जी को याद आया कि श्रवण कुमार की हत्या की है उन्होंने। कैसे? जब वो नदी किनारे जा रहे थे तो उन्होंने सोचा हिरन जो है वो पानी पी रहा है, लेकिन वहाँ पे जो है श्रवण कुमार अपने माता पिता के लिए पानी भर रहा था और उन्होंने तीर चला दिया, उसका तीर से दिल फट गया और वो मर गया। लेकिन जैसे ही उसने दशरथ को देखा, बोला आप तो मेरे मामा जी हैं। अब इधर दशरथ जी बड़े परेशान, मैं तुम्हारा मामा कैसे हो सकता हूँ? बोले मेरी माँ ने कहा था कि जिसके भी माथे पर सूर्य का जो है टीका हो वो तेरे मामा होंगे, आप मेरे मामा जी। बोले तो मुझे लेकर चलो, तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? वो उसको लेकर जाते हैं, ठीक है, और लेकर जब जाते हैं तो कहते हैं अरे ये तो मेरी बहन है, इकलौती बहन, तुम कहाँ? कह रहे मुझसे गलती हो गई, मैंने तुम्हारे बेटे को गलती से मार दिया हिरन समझकर। तब श्रवण कुमार के पिता ने उन्हें श्राप दिया कि मैं जैसे अपने बेटे के वियोग में मरूंगा, तू भी अपने बेटे के वियोग में मरेगा। तो सीता जी कहती मैं ऐसे घर का भोजन ही नहीं करूंगी। तो बोले इसका क्या हल है? तो बोले भाई ऋषियों को बुलाया गया। ऋषियों ने कहा कि ऐसा है कि एक हजार ब्राह्मणों को बिठाया जाए और उन्हें दशरथ जी भोजन कराएं। जब दशरथ जी उन्हें भोजन कराएंगे तो ये कष्ट दूर हो जाएगा। तो सीता जी बोले नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होगा, एक हजार कुछ नहीं है, मेरे पिताजी जनक जी को कॉल करो और उनसे बात करो, मतलब जनक जी को संदेशा भेजो। कॉल तो उस टाइम पर होती नहीं थी, संदेशा भेजा। जनक जी ने बोला नहीं ऐसा नहीं है, किसी एक ऐसे ब्राह्मण को भोजन कराओ जिसने कभी किसी के घर पर भोजन ना किया हो। तो बोले ऐसा ब्राह्मण कहाँ से लाएं जब किसी ने घर में भोजन ना किया हो? वही पूरे उसमें डंका बज गया, पूरे के पूरे अयोध्या के अंदर ऐसा ब्राह्मण कहीं नहीं मिला। <laughs> तब जनक जी बोले ऐसा एक ब्राह्मण है जो तुम्हारे यहाँ आकर भोजन कर सकता है और ये पाप तुम्हारा दूर हो सकता है। ये कथा कितनी सच कितनी झूठ मुझे नहीं पता, लेकिन ये इस कथा का जो विवरण है वो भागवत में आता है कहीं ना कहीं। वही बोला गया ऐसा एक ही व्यक्ति है और वो है रावण। रावण ने कभी किसी के यहाँ भोजन नहीं किया। फिर मैं आपको बताऊं, उनकी पत्नी मंदोदरी ने उनसे बोला, सपने में मंदोदरी के आई ये बात कि देखो तुमने बड़ी विद्याएं प्राप्त की, बड़ा ही भोजन किया, सब कुछ किया, मैं तुम्हारी धर्म पत्नी हूँ, तुमने कभी किसी के घर जाकर भोजन नहीं किया, तुम किसी के घर जाकर भोजन क्यों नहीं करते? रावण मुस्कुराकर बोलता है मैं किसी के घर जाकर भोजन करूं, मेरे दस सर हैं, मुझे भोजन कराकर अपना राजकोष कौन खत्म करेगा? मंदोदरी बोली शायद कोई तुम्हें भोजन कराना चाहता है, ऐसे मुझे एहसास हो रहा है।
इधर दशरथ जी का संदेशा रावण जी के पास पहुंचा कि आप हमारे यहाँ भोजन करने आओ। रावण ने कहा मैं बिल्कुल भोजन करने आऊंगा। फिर रावण वहां भोजन करने गया, दशरथ जी को गले लगाया, उनके यहाँ भोजन किया और उसके बाद उनका ये कलंक हटा, लेकिन फिर भी श्राप से मुक्त नहीं हो पाए वो, और अपने अपने बेटे के वियोग में ही उनकी भी मृत्यु हुई। कई बार हम कष्ट और तकलीफें और पाप कर देते हैं, लेकिन ये सतयुग में, त्रेता युग में, द्वापर युग में नहीं हो सकता था, लेकिन कलयुग में हो सकता है। सच बोल रही हूँ, किसी के लिए भी आपने किसी महिला के लिए गलत बोल दिया है, लिख दिया है, अपशब्द हो गए हैं, किसी का अपमान आपने कर दिया, तो भी दोस्त मैं सच बोल रही हूँ, आप ना कलयुग में केवल दिल से एक बार माफी मांग कर देखो, खुद भगवान भी आपको माफ कर देंगे। सच ऐसा कलयुग में होता है। प्लीज माफी मांगना सीखिए, माफ करना सीखिए। जिंदगी बहुत छोटी है, 2020 ने हमें बहुत कुछ सिखाया है। मुस्कुराते रहिए और इस वीडियो को LIKE करिए, शेयर कीजिए और कोशिश कीजिए कि आपके घर में भी वास्तु दोष और पितृ दोष ना हो। दोबारा शिवलिंग पर जल चढ़ाने जाएं तो लोटा भी आपका हो, जल भी आपका हो और मन भी आपका हो। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।